वेलकम टू माय चैनल एबी रॉक्स चींज जैपनीज लीग का मैच हुए है काशिवा रिसल वार्स अपना एविस्पा के बीच तो यह मेरा टेलीग्राम चैनल है तो यह यह पर लिंक दे रख है ठीक है नीचे जाए अपना डिस्क्रिप्शन में जॉइन के लिए कि रात की यह कादी टीम ओपन आएगी so don't miss any upcoming update मैंने कल भी ओपन दी थी और अब बात करते हैं इस मैच की तो भाई मेरा पहला जो आपको चीज जो मैं आपको बोल रहा हूं तो जिन लोगों ने Australian League का मैच खेला है वो यह वाला मैच मत खेले ए लीग की टीम मनाने में फरक आता है जप जपान लीग में फरक आता है तभी मैं जपान लीग को एवाइड करता हूं लेकिन अब क्या था कि यह मैच की टाइमिंग थी साड़े गया रहा और मुझे साफ दिख रहा था कि यह बहुत लोग खेलने वाले हैं जो जिस बंदे ने मेरी वीडियो पहले देख लिए तो मे के सामने री क्रियेट करनी पड़ती है दूसरी आईडी पे तो भी आँपर बात करें तो हसोया एम हसोया जो कि प्रिवियस 28 सेप्मेंबर को नहीं खेला था पर उसके बाद इसकी वापसी हो गई थी क्योंकि सप्तंबर के बाद ऐसा तो नहीं कि जपान लीग के मैच नहीं अरे हर हफते में कितनी बार होते हैं ठीक है तो हसोया इस मेन प्लेयर उसके बाद ऑपोजिशन टीम का इनका एक प्लेयर है वेलिंग्टन वेलिंग्टन लुइस को बहुत देर से हम एवाइड कर रहे है चल भाई आज नहीं लूँगा तो मतलब इतना टाइम हो गया कि मैन आज दानी की वापसी करेगा की नहीं इसलिए उसकी जगे पर विलिंग्टन लेना इस नौट गुड यह रिप्लेस नहीं करते एक दूसरे को इनका खेलने का तरीका बहुत अलग है इसलिए मैं विलिंग्टन के साथ नहीं जाओंगा इसलिए अगर आपने किसी को लेना है तो अब opposition team के खीनोशीता को ले सकते हो वाकी मैं आपको जबरदस्ती वाली बात मैं करता नहीं कि इसको लो इसको लो जबरदस्ती मैं खुद भी नहीं कर रहा अपने आपसे भी ले midfilding की बात करें तो के कौनो जो की FKK team का के कौनो एक बहुत normal सा एक player है ठीक है जैसे कि आपने आगे से striker छोड़ा है तो जाहिर सी बात है midfilder बढ़ा होगे दो player तो आपके पके हैं एक HMA और एक कोनो और तीसरा player जो है that was PNAD Matsuka अगर Matsuka खेलता है तो मैं जरूर लोगा अगर नहीं खेलता तो इसकी जगे पे जो खेले उसको लोगा क्योंकि मेरे को formation वड़ी टीम बनानी है single formation की team है midfilding के सीधा सीधा जितने भी format में है जो player खेल रहोंगे वो सारे pick करने है एक format में जो होंगे बहले वो मतसूप का हो या नीचे से कोई हो उसके बाद opposition team की बात करें तो शैव यो बड़ा दमदार खिलाड़ी है यार यह बंदा है जो एक कभी कभार मेरे को उमीद लगते गोल की हाला कि जादा गोल दूनों team के नहीं आए है लेकिन एक के team थोड़ा वो रिकवरी करना जानती है तो शायद आज एक आदा गोल दिख रहा है मेरे को उसके बाद यमादा की बात करें देखी यमादा को जबरदस्ती लेना कोई अच्छी बात नहीं है उसके बाद S Toshima आपको free के point दे रहा है तो मैं जरूर कहूंगा उठाने को यमादा की जगे पर उठाओ आप selection देख रहे हो कि यह अठावन है यह पांच है ऐसा मत करो भाई आप player जो लेना है जो पसंद है जो अच्छा करते हैं उनके साथ जाओ defending की बात करें तो यहाँ पर मैं लूँगा D जारा को जिस जो की previous 28 September के बाद यह लोग मैच शो नहीं कर रहे लेकिन मैठ 18 September की भी अगर बात करूँ तो यह बंदे ने गोल करने की कोशिश की थी जो नकाम हो गया था बिचारा उस दिन तो उसके बाद अगर बात करें सिकाइन की तो हैच सिकाइन इस मेन और हैच सिकाइन के बाद इनका एक प्लियर है इची यह कभी भी वापसी करेगा उसकी जगा पर टी कोगा घेर रहा है बट कोगा ने जगा बनाई अपनी बहुत अच्छी उसके बाद टी इनुकाई के साथ यहाँ पर मैं जाओंगा जो की मेरा फेवरेस्ट यहाँ पर मेरा वो प्लियर है जो की सेलेक्शन बेसिस पे कम है और फोर्थ डिफेंडर है इस बंदे की एक एसिस्ट आपको इतना आगे ले जाएगी ना के मैच में की क्या बताएं और गोल कीपिंग की बात करें तो यहाँ पर देखें दो आप्शन है आपके बास और दोनों में से एक खेलेगा मसाकी जब तक इंजड है तब तक नागा तब तक नागेशी खेल रहा है जब मुरा कामी आ जाएगा तो नगीशी हड़ जाएगा तो बात करें कप्तान की तो मेरा कैप्टन है शैवी हो और मेरा वाइस कैप्टन है डी जा रहा ठीक है तो यह मेरी टीम मिलते है नेक्स्ट वीडियो में बाइ